नमस्कार दोस्तों, और फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Learn With Edufunda. मैं हूं कौशल जायसवाल और एक बार फिर से लेकर मैं हाजिर हूं Rojgar batch का एक और क्लास, जिसका आज का हमारा टॉपिक है भारत के बहुउद्देशीय परियोजनाएं और वो किस नदियों पर बनी है और उनसे कौन कौन से राज्य लाभान्वित होते हैं। दोस्तों एक वीडियो और सारी परियोजनाएं समाप्त। जी हाँ दोस्तों, एक ही वीडियो में जितने भी मुख्य परियोजनाएं हैं, वैसे तो परियोजनाएं बहुत हैं लेकिन जो परीक्षा में पूछी जाती हैं और जो मोस्ट एक्सपेक्टेड होते हैं और जिनके पूछने की संभावना प्रबल रहती है, वही परियोजनाएं मैं लेकर आया हूं। तो दोस्तों इसमें हम समझेंगे कि किस नदी पर है, कौन से राज्य से लाभान्वित होते हैं और कौन कौन सी मुख्य परियोजनाएं हैं। तो चलिए दोस्तों, एक बार आवाज़ वगैरह सब सही हो तो थंब इंप्रेशन दीजिए ताकि क्लास आज की स्टार्ट की जाए। जी हाँ दोस्तों, चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला है भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर बना है। I hope ये सबको पता होगा क्योंकि ये एग्जामिनर का भी फेवरेट क्वेश्चन होता है। चलिए दोस्तों देखते हैं कहाँ है ये भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर बना है। क्या दामोदर नदी पर है, क्या ब्यास नदी पर है, क्या सतलज नदी पर है या फिर कृष्णा नदी पर है? बताएं दोस्तों। भाखड़ा नांगल परियोजना, ये ख है। भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर बना है? दामोदर नदी, ब्यास नदी, सतलज नदी या कृष्णा नदी? बताएं दोस्तों। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर बना है? तो सतलज नदी पर बना है। भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर बना है दोस्तों? ये सतलज नदी पर बना है। और ये मुख्य रूप से कहाँ की परियोजना है? पंजाब। लेकिन इससे लाभान्वित कौन कौन से राज्य होते हैं दोस्तों? पंजाब, फिर आपका हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और आपका लास्ट में कौन? राजस्थान। मतलब दोस्तों इस भाखड़ा नांगल परियोजना से कौन कौन से राज्य लाभान्वित होते हैं? पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया और राजस्थान हो गया। मतलब चार चार राज्य इससे लाभान्वित होते हैं दोस्तों। भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर बनी है? ये सतलज नदी पर बनी है। हमारा दूसरी परियोजना है ब्यास नदी परियोजना से कौन कौन से राज्य लाभान्वित होते हैं? जी हाँ दोस्तों, ब्यास नदी परियोजना से कौन कौन से राज्य लाभान्वित होते हैं और आपको पता भी है दोस्तों। चलिए आप आंसर दीजिए फिर इसका बताता हूँ मैं। राजस्थान, पंजाब, हरियाणा या फिर इनमें से कोई नहीं। बताएं दोस्तों।
उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों ब्यास नदी परियोजना, सबसे पहले तो ब्यास नदी परियोजना किस नदी पर है? ब्यास नदी पर। ये ब्यास नदी परियोजना किस नदी पर दोस्तों? ब्यास नदी पर बनी है। ये ये ब्यास नदी पर बनी है। और ये किस राज्य से होकर लाभान्वित करती है कई राज्यों को? तो जी हाँ दोस्तों, जो भाखड़ा नांगल परियोजना जिन जिन राज्यों को लाभान्वित करती है उन्हीं राज्यों को ये ब्यास नदी परियोजना भी लाभान्वित करती है, मतलब पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश। तो दोस्तों भाखड़ा नांगल परियोजना चार राज्यों को लाभान्वित करती है, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान। ब्यास नदी परियोजना भी ब्यास नदी पर बनी है और ये भी पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और हिमाचल प्रदेश को लाभान्वित करती है। चलिए दोस्तों, मैं कोशिश यही करूंगा कि दोस्तों ये परियोजना इस क्लास में ही याद भी हो जाए। आगे चलते हैं। दामोदर घाटी परियोजना किस राज्य में स्थित है? दामोदर घाटी परियोजना किस राज्य में स्थित है? चलिए बताएं दोस्तों, क्या पंजाब राज्य में है, क्या झारखंड में है, क्या उड़ीसा में या फिर पश्चिम बंगाल में? बताएं दोस्तों, दामोदर घाटी परियोजना। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले दामोदर घाटी परियोजना किस नदी पर बनी है? तो दामोदर नदी पर दोस्तों। कहाँ, किस नदी पर है दोस्तों? ये दामोदर नदी पर बनी है। और ये किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है झारखंड राज्य में, लेकिन इससे दो राज्य प्रभावित होते हैं, मतलब लाभान्वित होते हैं। कौन कौन से? एक तो जहाँ पे स्थित है झारखंड और दूसरा क्या है आपका पश्चिम बंगाल। दो बातें दोस्तों, अगर ये पूछे कि दामोदर घाटी परियोजना किस राज्य में स्थित है तो झारखंड राज्य में स्थित है। और इससे लाभान्वित वाले राज्य कौन से हैं? तो झारखंड और पश्चिम बंगाल। और किस नदी पर स्थित है दोस्तों? दामोदर नदी पर। तो तीन परियोजनाएं क्लियर हो गई, भाखड़ा नांगल परियोजना, सतलज नदी, चार राज्य पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और राजस्थान। ब्यास नदी परियोजना ब्यास नदी पर, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और राजस्थान। आपका दामोदर घाटी परियोजना किस नदी पर है? दामोदर नदी पर। प्रभावित करने वाले राज्य कौन कौन से हैं? झारखंड और पश्चिम बंगाल। आगे चलते हैं। हीराकुंड बांध परियोजना किस नदी पर बना है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एग्जाम में पूछ ही लिया जाता है ये कि हीराकुंड बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? क्या तुंगभद्रा नदी पर है, क्या चंबल नदी पर है, क्या कृष्णा नदी पर है या फिर महानदी पर है? बताएं दोस्तों, हीराकुंड बांध परियोजना किस नदी पर बना है? बताएं। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों हीराकुंड बांध परियोजना किस नदी पर बना है? तो ये महानदी पर बना है। जी हाँ दोस्तों, महानदी पर बना है हीराकुंड बांध परियोजना। और ये दोस्तों किस राज्य में है? उड़ीसा। उड़ीसा के आसपास के क्षेत्र जो हैं इससे लाभान्वित होते हैं।
हीराकुंड बांध परियोजना कहाँ पे है दोस्तों? उड़ीसा में है। और किस नदी पर है ये? महानदी पर है ये। आगे चलते हैं, हीराकुंड परियोजना से कौन सा राज्य लाभान्वित होता है? जी हाँ दोस्तों, इसमें समय नहीं लगाएंगे। कौन सा राज्य लाभान्वित होता है दोस्तों? उड़ीसा। आगे चलते हैं, चंबल नदी परियोजना से कौन कौन से राज्य प्रभावित होते हैं? चंबल नदी परियोजना से कौन कौन से राज्य प्रभावित होते हैं बताएं दोस्तों। क्या राजस्थान, क्या मध्य प्रदेश, या फिर राजस्थान या मध्य प्रदेश दोनों, या फिर झारखंड? उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों चंबल नदी परियोजना किस नदी पर बनी है? चंबल नदी पर। और आपको पता ही है दोस्तों चंबल मुख्य रूप से कहाँ की नदी है? ये राजस्थान की नदी है। और चंबल नदी परियोजना किस नदी पर बनी है दोस्तों? चंबल नदी पर। और इसे दो राज्य प्रभावित होते हैं, कौन कौन से? सबसे सर्वप्रथम राजस्थान और दूसरा मध्य प्रदेश। इसका मतलब हमारा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा दोस्तों? ए और बी दोनों। चंबल नदी परियोजना किस नदी पर है दोस्तों? चंबल नदी पर है। और ये कहाँ, किस राज्य में स्थित है? राजस्थान में। और प्रभावित किसको करती है? दो राज्यों को, राजस्थान और मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है हमारा तेलंगाना तथा कर्नाटक राज्य को लाभान्वित करने वाली परियोजना है। तेलंगाना तथा कर्नाटक राज्य को लाभान्वित करने वाली परियोजना है, क्या मयूराक्षी परियोजना है, क्या तुंगभद्रा परियोजना है, या फिर नागार्जुन सागर परियोजना है, या फिर रामगंगा परियोजना है? बताएं दोस्तों। तेलंगाना तथा कर्नाटक राज्य को थोड़ा सा हिंट लगाएंगे दोस्तों, क्योंकि साउथ की नदी, साउथ के स्टेट हैं, साउथ की नदियों पर ही बनी होंगी, तो साउथ में गिने चुने दो ही चार नदियां हैं, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कर्नाटक में कौन सी नदी बहती होगी। I hope आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों तेलंगाना तक कर्नाटक राज्य को लाभान्वित करने वाली परियोजना कौन सी है? तुंगभद्रा परियोजना। आज आपको पता ही है दोस्तों तुंगभद्रा नदी कहाँ बहती है? कर्नाटक में, और वहीं पे ये परियोजना स्थित है और दो राज्यों को प्रभावित करती है, किसको किसको? तेलंगाना को और कर्नाटक राज्य को। इस परियोजना का नाम क्या है दोस्तों? तुंगभद्रा परियोजना। और किस नदी पर बनी है ये? तुंगभद्रा नदी पर बनी है। नेक्स्ट है हमारा मयूराक्षी परियोजना किस राज्य की परियोजना है? मयूराक्षी परियोजना किस राज्य की परियोजना है? क्या पश्चिम बंगाल, क्या झारखंड, क्या पंजाब, क्या तमिलनाडु, या फिर पश्चिम बंगाल? बताएं दोस्तों। मयूराक्षी परियोजना ये वही ये वही का है दोस्तों जहाँ के हमारी दीदी हैं ताड़ातोड़ी जिन करबो, समझ गए होंगे दोस्तों। तो मयूराक्षी परियोजना किस नदी, किस राज्य में है दोस्तों? तो पश्चिम बंगाल में है। और किस नदी पर है ये? तो मयूराक्षी नदी पर है। मयूराक्षी नदी परियोजना कहाँ पे है दोस्तों? पश्चिम बंगाल में है। और किस नदी पर बनी है ये? मयूराक्षी नदी पर बनी है। आगे चलते हैं।
नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर बना है? नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर बना है? और दोस्तों अभी मैं अब हाल ही में हम लोग इस वन अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान खत्म किए हैं, तो आपको पता ही चल गया होगा नागार्जुन सागर श्रीशैलम बाघ अभ्यारण्य या राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश में। तो दोस्तों उसी से रिलेटेड ये भी है कि नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर बना है? कोसी नदी, कृष्णा नदी, गोदावरी नदी या फिर इनमें से कोई नहीं। बताएं दोस्तों, नाग श्री नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर बना है और कहाँ पर है? I hope आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर बना है? कृष्णा नदी पर। और ये कहाँ स्थित है दोस्तों? आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, दो राज्यों को प्रभावित करती है, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। नेक्स्ट है हमारा कोसी। कोसी से आपको याद आ जाएगा, अभी मैं एक बात बताऊंगा। कोसी परियोजना से प्रभावित राज्य है क्या? बिहार तथा नेपाल है, राजस्थान तथा मध्य प्रदेश है, पंजाब तथा हरियाणा है या फिर गुजरात तथा महाराष्ट्र है? कोसी नदी परियोजना से प्रभावित राज्य कौन कौन से हैं बताएं दोस्तों जल्दी से, बड़ा ही हलवा क्वेश्चन है, उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों कोसी आपने देखा भी होगा, आप अक्सर समाचार में सुनते होंगे दोस्तों कि बिहार में बाढ़ आ गई। तो दोस्तों आपको पता ही होगा कोसी नदी को क्या कहा जाता है? बिहार का शोक। मतलब इनमें बड़ा एक अच्छा कनेक्शन है नेपाल तथा बिहार में। आंसर पता ही हो गया दोस्तों, बता दे रहा हूँ, बिहार तथा नेपाल, कि जब कभी नेपाल में पानी अधिक होती है वो क्या कर देता है, पानी छोड़ता है। नहीं बोलते नेपाल पानी छोड़ा हुआ है, तो जब भी नेपाल से पानी अधिकता होती है छोड़ता है, तो कहाँ सबसे ज़्यादा जाता है? बिहार में। और बिहार में जाता है तो मतलब वहाँ पे बाढ़ आना ही तय है। तो वही इसीलिए कहा जाता है दोस्तों कोसी नदी को बिहार का शोक, और कोसी परियोजना बिहार में तथा नेपाल को में वो प्रभावित करती है और ये कोसी नदी पर बनी है। आगे चलते हैं। फरक्का परियोजना किस नदी पर बनाया गया है? फरक्का कृष्णा नदी पर, गंगा तथा भागीरथी, चंबल तथा ब्यास तथा कृष्णा तथा गोदावरी। बताएं दोस्तों, फरक्का फरक्का परियोजना किस नदी पर बनाया गया है बताएं दोस्तों। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों फरक्का परियोजना किस नदी पर बनाया गया है? गंगा तथा भागीरथी। गंगा तथा भागीरथी पर फरक्का परियोजना बनाया गया है और ये किस राज्य में है? तो दोस्तों आपका वेस्ट बंगाल में, वेस्ट बंगाल में ये स्थित है फरक्का परियोजना। किस नदी पर है? गंगा तथा भागीरथी में।
अगला है, गुजरात में ताप्ती नदी पर कौन सी परियोजना बनी है? गुजरात में ताप्ती नदी पर कौन सी परियोजना बनी है? क्या कुंडा परियोजना है, क्या रिहंद परियोजना है, क्या काकड़ापारा परियोजना है, फिर शेरावती परियोजना है? बताएं दोस्तों, गुजरात में ताप्ती नदी पर कौन सी परियोजना बनी है? बताएं दोस्तों। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो गुजरात में ताप्ती नदी पर कौन सी परियोजना बनी है दोस्तों? काकड़ापारा परियोजना बनी है। और किस राज्य में स्थित है ये दोस्तों? तो गुजरात में। मैं क्वेश्चन भी ऐसे लेकर आता हूँ दोस्तों कि क्वेश्चन भी आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देकर जाए। तो कहाँ पे है दोस्तों? तो गुजरात में ताप्ती नदी पर कौन सी परियोजना है? काकड़ापारा परियोजना। नेक्स्ट है हमारा, इंदिरा गांधी नदी परियोजना से कौन कौन से राज्य लाभान्वित होते हैं? इंदिरा गांधी नदी परियोजना से कौन कौन से राज्य लाभान्वित होते हैं? आपको दोस्तों पता भी होगा कि इंदिरा गांधी परियोजना भारतवर्ष की सबसे पहली परियोजना थी ये। जब देश कर्जे में था, मतलब अभी हाल ही में आज़ादी इसे प्राप्त हुई थी भारत को <coughs> और देश सॉरी देश कर्जे में था, तो उसमें सबसे पहली परियोजना कौन सी थी? इंदिरा गांधी परियोजना। और आपको बता दें दोस्तों, ये भारत विश्व बैंक से ऋण लेकर ये बनाया गया था। तो दोस्तों किस किस राज्य में स्थित है? क्या राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, क्या पश्चिम बंगाल तथा झारखंड, क्या उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, या फिर चेन्नई, केरल, तमिलनाडु? बताएं दोस्तों इंदिरा गांधी नदी परियोजना। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा दोस्तों। चलिए देखते हैं। तो इंदिरा गांधी नदी परियोजना कहाँ है दोस्तों? तो ये सतलज नदी पर बनी हुई है। सतलज, आपका भाखड़ा नांगल भी सतलज नदी पर बना था, ये भी सतलज नदी पर बनी हुई है। और ये मुख्य रूप से दोस्तों राजस्थान सबसे ज़्यादा कोई लाभान्वित होने वाला राज्य है तो राजस्थान है, और पंजाब और हरियाणा। मतलब सबसे ज़्यादा किसको लाभान्वित करती है, यूं कहिए एक लाइफ लाइन है राजस्थान की इंदिरा गांधी नदी परियोजना। उसके बाद से पंजाब को, फिर हरियाणा को ये लाभान्वित करती है। लेकिन सबसे ज़्यादा लाभान्वित वाले कौन सी कौन सा राज्य है? राजस्थान। गंगानगर से सटे हुए गंगानगर आपका, फिर इधर आपके हनुमानगढ़ की तरफ गंगानगर, राजस्थान में गंगानगर जिला है, हनुमानगढ़ जिला है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा कौन से इसी से सिंचाई की जाती है इंदिरा गांधी नदी परियोजना से। यहाँ पे इसमें वहाँ पे नहर भी बनी हुई है इससे काफ़ी अटैच करके। नेक्स्ट है हमारा उकाई परियोजना किस नदी पर बनी है? उकाई क्या गंगा नदी है, क्या ताप्ती नदी है, क्या भद्रा नदी या फिर रिहंद नदी है? बताएं दोस्तों। उकाई परियोजना इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क कर लीजिएगा। उकाई नदी परियोजना बताएं दोस्तों।
उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों उकाई परियोजना किस नदी पर बनी है दोस्तों? ताप्ती नदी पे। ताप्ती नदी पर उकाई नदी परियोजना बनी है और ये कहाँ है दोस्तों? ये गुजरात में। गुजरात में आपका उकाई नदी परियोजना स्थित है। नेक्स्ट है हमारा, उत्तर प्रदेश में रिहंद नदी पर कौन सी परियोजना है? उत्तर प्रदेश में रिहंद नदी पर कौन सी परियोजना है? पंचेत बांध, शारदा परियोजना, रिहंद परियोजना या फिर भीम परियोजना। नाम से स्पष्ट है दोस्तों, टाइम नहीं लेंगे इसमें ज़्यादा। तो उत्तर प्रदेश में रिहंद नदी पर कौन सी परियोजना है दोस्तों? तो रिहंद परियोजना है आपका। रिहंद परियोजना कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में, और किस नदी पर बनी है दोस्तों? रिहंद नदी में। आगे है, दुर्गा बैराज परियोजना से कौन कौन से राज्य लाभान्वित होते हैं? दुर्गा बैराज परियोजना से कौन कौन से राज्य लाभान्वित होते हैं? केरल तथा कर्नाटक, पश्चिम बंगाल तथा झारखंड, उड़ीसा या फिर बिहार एवं नेपाल। बताएं दोस्तों। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों दुर्गा बैराज परियोजना किस नदी पर बनी है? दामोदर नदी पर। दामोदर नदी पर ये बना है दुर्गा बैराज परियोजना। दुर्गा बैराज परियोजना किस पर बना है दोस्तों? दामोदर नदी बना है। और ये किस किस कौन से राज्य को प्रभावित करता है? तो ये पश्चिम बंगाल तथा झारखंड, दो राज्यों को ये लाभान्वित करता है। कौन? दुर्गा बैराज परियोजना किस नदी पर है? दामोदर नदी पे। आगे चलते हैं। इडुक्की परियोजना को जो केरल में है वह किस नदी पर बनी है? इडुक्की परियोजना जो केरल में है वह किस नदी पर बनी है? पेरियार नदी, सिंधु नदी, महानदी या तुंगभद्रा नदी। तो आपको दोस्तों पता ही होगा तुंगभद्रा नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी इस पर तुंगभद्रा परियोजना है और ये कर्नाटक की नदी है, इसलिए तो होगी नहीं। सिंधु नदी यहाँ पे कहीं से आएगी नहीं। बच गए दो, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो पता चल जाएगा किस नदी पर बनी है। बताया दोस्तों, उम्मीद है आपने आंसर दे दिया। चलिए देखते हैं दोस्तों, इडुक्की परियोजना जो केरल में वो किस नदी पर बनी है? तो पेरियार नदी। आपको पता है पेरियार झील कहाँ पे है? केरल में है। और पेरियार नदी पर कौन सी परियोजना बनी है? इडुक्की परियोजना है। आगे चलते हैं। टिहरी बांध परियोजना, दोस्तों इस परियोजना को तो मैं अपनी आंखों से देखा हूँ, यूँ मैं सेल्फ सेल्फ आई मैं सेल्फ की आँख, खुद की आंखों से देखा हूँ मैं। बड़ा ये पहली बार मैं किसी परियोजना को देखा था इतने नज़दीक से। तो किस नदी पर है? गंगा, भागीरथी, तवा नदी या कुंडा नदी? बताएं दोस्तों, और कहाँ स्थित है ये बताता हूँ मैं, बस आप आंसर दीजिए।
उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। टिहरी बांध परियोजना दोस्तों भागीरथी नदी पर स्थित है और ये कहाँ पे है? टिहरी गढ़वाल, टिहरी गढ़वाल पे स्थित है दोस्तों। आगे चलते हैं। रामगंगा नदी परियोजना किस राज्य की परियोजना है? रामगंगा नदी परियोजना किस राज्य की परियोजना है? पंजाब, उत्तर प्रदेश, गुजरात या फिर इनमें से कोई नहीं। रामगंगा नदी परियोजना दोस्त हिंट देता हूं दोस्तों, जहां के राम होंगे, जहां की गंगा माँ होंगी, वहीं पे ये स्थित होगा ये परियोजना। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश में अयोध्या नगरी के राजा राम के नाम पर कौन सा परियोजना है? रामगंगा नदी परियोजना। और कहाँ पर स्थित है दोस्तों? उत्तर प्रदेश में। और किस नदी पर? रामगंगा नदी पर स्थित है। आगे चलते हैं। भीमा परियोजना जो महाराष्ट्र में वो किस नदी पर बना है? भीमा परियोजना जो महाराष्ट्र में वो किस नदी पर बना है? घटप्रभा नदी, पवना नदी, पूर्णा नदी या हंसदेव नदी? बताएं दोस्तों। आंसर दिए तो, तो मैं पानी पी लेता हूँ, पानी भी नहीं है। भीमा परियोजना जो महाराष्ट्र में किस नदी पर बना है? घटप्रभा नदी, पवना नदी, पूर्णा नदी या हंसदेव नदी? तो दोस्तों भीमा परियोजना किस नदी को पे बने है? तो ये दोस्तों है पवना नदी पे। भीमा परियोजना कहाँ है दोस्तों? पवना नदी पर है। और कहाँ पे है ये? महाराष्ट्र में। आप अंश क्वेश्चन में ही अंश का राज्य दे दिया गया है। तो भीमा परियोजना कहाँ पे है दोस्तों? महाराष्ट्र में। और किस नदी पर बनी है? पवना नदी पर। आगे चलते हैं। शारदा परियोजना किस नदी पर बना है? बारगी नदी, शारदा और गोमती नदी, कृष्णा और कावेरी नदी या फिर इनमें से कोई नहीं? बताएं दोस्तों। शारदा परियोजना, उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं दोस्तों, शारदा परियोजना किस नदी पर बना है? शारदा और गोमती नदी पर। और कहाँ की परियोजना है दोस्तों? ये उत्तर प्रदेश की परियोजना है, अपना उत्तर प्रदेश। और दोस्तों आपको पता है ये गोमती नदी कहाँ है? तो लखनऊ गोमती नदी किनारे ही बसा है। लखनऊ की नदी किनारे बसा है दोस्तों, गोमती नदी किनारे बसा है। और शारदा परियोजना भी कहाँ की है? उत्तर प्रदेश की। और किस नदी पर बनी है? शारदा और गोमती नदी पर। नेक्स्ट हमारा शरावती नदी परियोजना किस राज्य की परियोजना है? शरावती नदी परियोजना किस राज्य की परियोजना है? क्या केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक या उड़ीसा? बताएं दोस्तों।
तो दोस्तों शरावती नदी परियोजना किस राज्य की परियोजना है ये? तो ये आपका है कर्नाटक। एक मिनट दोस्तों, क्या हो गया ये, एक मिनट। हम्म तो शरावती नदी परियोजना किस नदी पर बनी है दोस्तों? शरावती नदी बनी है और कहाँ की परियोजना है ये? कर्नाटक की परियोजना है। आगे चलते हैं। राणा प्रताप सागर परियोजना किस नदी पर बना है? ब्यास, बेतवा, काली सिंध या चंबल? राणा प्रताप सागर परियोजना बताएं दोस्तों। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। दोस्तों राणा प्रताप सागर परियोजना किस नदी पर बना है? चंबल नदी पर बना है। और ये मुख्य रूप से कहाँ की परियोजना है? ये राजस्थान की परियोजना है। दुलहस्ती परियोजना, इसको स्टार मार्क कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। दुलहस्ती परियोजना किस नदी पर बना है? सिंधु नदी, चेनाब नदी, झेलम नदी या रावी नदी? दुलहस्ती, उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा दोस्तों। तो दुलहस्ती परियोजना किस नदी पर बना है दोस्तों? चेनाब नदी पर बना है। और कहाँ पे है ये? कश्मीर में। आज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, सरदार सरोवर परियोजना से कौन कौन से राज्य लाभान्वित होते हैं? मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु या तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, झारखंड या बिहार। बताएं दोस्तों, सरदार सरोवर परियोजना से कौन से राज्य लाभान्वित होते हैं? उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा दोस्तों। तो दोस्तों सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर पहले बना है बता देता हूं मैं, नर्मदा नदी पर है ये। किस नदी पर दोस्तों? नर्मदा नदी पर। और ये बहुत बड़ी परियोजना है और ये चार राज्यों को लाभान्वित करती है। किसको किसको? गुजरात को, मध्य प्रदेश को, महाराष्ट्र को और लास्ट में राजस्थान को। मतलब चार राज्यों को लाभान्वित करती है, गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र एंड एट लास्ट राजस्थान। और किस नदी पर बनी है दोस्तों? नर्मदा नदी बनी है। कौन सा परियोजना है ये दोस्तों? सरदार परियोजना, सरदार सरोवर परियोजना। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो पसंद आई होगी। मैंने इसमें सारे परियोजनाएं जो भारत की प्रमुख परियोजना है, जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से, सारे इसमें मैंने एक ही में संकलित करके डाल दिए हैं ताकि आपको अन्य कहीं न जाना पड़े, ढूंढना ना पड़े। एक वीडियो देखिए, सारी परियोजनाएं क्लियर हो जाएं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो Like करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इसकी पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कर सकते हैं, Learn with Edufunda. तब तक के लिए पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें। धन्यवाद।